हाय फ्रेंड्स, सो अभी तक हमने ये देखा था कि Prometheus क्या होता है और Prometheus का यूज़ कैसे होता है, और मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको ये बताया था कि हम Prometheus को इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं कि कैसे Prometheus वर्क करता है किसी चीज़ को मॉनिटरिंग करने के लिए। तो हमने अभी तक जो सेटअप किया है वो ऐसा है कि ये हमारे पास Prometheus server है और इसके थ्रू हम मॉनिटर करते हैं किसी भी वेब एप्लीकेशन को, किसी भी सर्वर को। तो आज हम जो करने वाले हैं, एक सर्वर ले बनाएंगे हम हमारे Linux का और उसको हम यहाँ पे मॉनिटर करेंगे। यहाँ पे हम ई सी टू इंस्टेंस से ले लेंगे। और मैंने आपको कल बताया था कि वहाँ पर हमारे पास एजेंट होता है, एजेंटलेस भी होता है हमारे पास, मगर हमारे पास Linux के अंदर कोई एजेंट नहीं होता है, राइट। Linux के अंदर हमारे पास कोई एजेंटलेस सर्विस नहीं होती, मतलब कि कोई एम्बेडेड सर्विस नहीं होती है जो कि हमें बस जो हमें चीज़ें चाहिए वो ला के हमारे इस Prometheus server को दे दे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक एजेंट को हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे हमें एजेंट को इंस्टॉल करेंगे और जैसे ही वो एजेंट इंस्टॉल होगा तो हमें वो कर, क्या करना है, उसको हमारे इस वाले सिस्टम के अंदर कॉन्फ़िगर करना है, मतलब हमारे इस Prometheus server को। तो चलते हैं हम हमारे ए डब्ल्यू एस पे। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमने कल कॉन्फ़िगर किया था हमारा Prometheus। अब चलते हैं हमारे पास एक और सेकंड इंस्टेंस बना लेते हैं, लॉन्च इंस्टेंस। यहाँ पे हम लिख लेते हैं Linux, ये मेरा टारगेट होने वाला है और सारी चीज़ें एज इट इज़ रहने दीजिए। की पेयर आपको ऐसा भी एक ले सकते हैं। फिर कर लेते हैं allow H T T P allow. यहाँ पे आपको सिक्योरिटी ग्रुप के अंदर जाके अलाउ ऑल ट्रैफिक करना पड़ेगा, राइट। और अगर आप किसी प्रोजेक्ट के अंदर वर्क करते हैं तो आपके पास जो आईपी एड्रेस होंगे बस उन आईपी एड्रेस को ही आपको अलाउ करना होता है। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं, या एक बार रनिंग स्टेट पे आ जाए और स्टेटस चेक इसका टू बाई टू आ जाए। तो ये हमारा अभी चल रहा है। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो हम यहाँ पे एजेंट की बात कर रहे हैं उस एजेंट को हम एक्सपोर्टर बोलते हैं, एक्सपोर्टर, क्योंकि इसका काम क्या होता है, जितनी भी डिटेल्स होती है उसे एक्सपोर्ट करना होता है बाहर, तो ये इसको हम एक्सपोर्टर बोलते हैं। चलते हैं हम हमारे यहाँ पे, तो ये आ गया है हमारा रनिंग स्टेट पे। चल लेते हैं हम इसके अंदर, कनेक्ट कर लेते हैं।
तो सबसे पहला काम आपको जो करना होता है वो होता है सूडो यूज़र बन जाना है। और जैसे ही आप इसका सूडो यूज़र बने तो अब हमें हमारा सेकंड काम क्या है, हमें इंस्टॉल करना है हमारे भाई इसके अंदर एक्सपोर्टर को, मतलब कि इस एजेंट को। तो चलते हैं हम, हम यहाँ पे गूगल पे, यहाँ पे हम लिख लेते हैं Prometheus node exporter download, download Prometheus, इस पे चलते हैं। और आपको यहाँ पे इसको Linux पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे एक एक्सपोर्टर करके होगा, उसको आपको सर्च कर लेना है, ग्रेफाइट कंसोल, ये रहा आपका Node Exporter. तो ये आपका Node Exporter है, इसको आपको कॉपी कर लेना है, इसका लिंक को कॉपी कर लेना है, सॉरी इसके लिंक को आपको कॉपी करना है, चलना है। ये हमारे पास कौन सी मशीन है, हमारी टारगेट मशीन है। तो यहाँ पे आपको करना है डब्ल्यू गेट और इसको पेस्ट कर देना है। तो ये आपके इसमें अभी डाउनलोड होएगा। जैसे ही ये आपका डाउनलोड हो जाए तो उसके बाद आपको क्या करना है, चलते हैं एल एस में, तो वही आपको tar minus X V Z F and after that node, इसको मुझे अनटार कर लेना है, एल एस माइनस एल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी ये फाइल आ गई है। चलते हैं हम इस फोल्डर के अंदर, सी डी Node Exporter के अंदर एल एस हाइफन एल। तो ये आपकी फाइल है Node Exporter की। अब आपको क्या करना है, इसे स्टार्ट करना है। तो स्टार्ट करने की भी सेम कमांड है जैसे कि हमने Prometheus Server में स्टार्ट किया था, डॉट स्लैश इसका नाम क्या है, Node Exporter, एंटर। तो आप देख सकते हैं Node Exporter जो है हमारा शुरू हो गया है और उसका आईपी एड्रेस क्या होने वाला है, 9100 के अंदर। तो उससे पहले हमें एक चीज़ कर लेते हैं, चलते हैं हम हमारे इंस्टांस पे, Linux टारगेट पे, सिक्योरिटी पे, सिक्योरिटी ग्रुप में जितने भी इनबाउंड रूल है यहाँ पे मैं अलाउ ऑल ट्रैफिक कर देता हूँ, क्योंकि अभी हम किसी प्रोजेक्ट पे वर्क नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए हमें एक स्पेसिफिक आईपी देनी पड़ती है। मगर हम यहाँ पे अलाउ ऑल ट्रैफिक कर रहे थे तो जितने भी ट्रैफिक आएगा हमारे यहाँ पे स्ट्राइक कर सकते हैं। चलते हैं हम यहाँ पे, उसके बाद चलना है आपको यहाँ पे कर लेना है, आपको इसके पब्लिक एड्रेस पे क्लिक करना है, राइट। और हमारा यहाँ पे आईपी क्या था हमारे पास, पोर्ट 9100। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी कि किस लिसनिंग ऑन कौन से पोर्ट नंबर पे ये चल रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलते हैं इधर।
nine one zero zero और एच टी टी पी पे ही चलाते हैं, राइट। तो ये आपका आ गया Node Exporter. और आपको इसकी मैट्रिक्स देखनी है तो मैट्रिक मैट्रिक्स, तो आपको यहाँ पे ये सारी मैट्रिक्स दिख जाएगी। कौन कौन सी मैट्रिक्स, मैट्रिक्स का मतलब क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी जितनी भी डिटेल है हमारी Linux मशीन की, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ से एक्सपोर्ट कर देगा हमारा एक्सपोर्टर। कहाँ पे करेगा ये एक्सपोर्ट, जैसे कि हम आपने ये Prometheus सर्वर बनाया तो इसके अंदर वो एक्सपोर्ट कर देगा। और उसके अलावा भी आप सीपीयू की जानकारी चाहते हैं या आपका कोई इसके अंदर एप्लीकेशन चल रहा है उसकी जानकारी चाहते हैं तो आप एक्सपोर्टर के थ्रू ये सारे काम करवा सकते हैं। तो अब देख लेते हैं हम, आपका ये मैट्रिक्स जो है यहाँ पे आपको शो होने लग गया है। अब इसकी हम बात करें, कभी भी हमें मैट्रिक्स की ज़रूरत होती है तो आपने देखा होगा कि हमें ग्राफ ऐसे बनाना पड़ता है कि कोई ग्राफ बनाना है, जैसे सपोज कर लेते हैं तो हमें एक पॉइंट पे उसके अंदर के, जैसे अगर मान लेते हैं रैम कितनी यूज़ हो रही है, तो हमें हर अलग-अलग टाइम पीरियड के लिए उसका यूज़ करना होता है, जैसे कि first point, second point, third point, और इन सारे पॉइंट के लिए हमें क्या चाहिए होता है, एक डेटाबेस चाहिए होगा, राइट। क्योंकि अगर डेटाबेस नहीं है तो आप अपना डेटा स्टोर कहाँ पे करेंगे, सबसे बड़ी बात ये होगी। तो एक पॉइंट पे ये हो गया, जैसे आपके पास एक पॉइंट ये हो गया, सेकंड पॉइंट ये हो गया, तीसरा पॉइंट ये हो गया, तो उसके लिए आपको क्या होगा, एक डेटाबेस की ज़रूरत पड़ेगी। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे Prometheus के अंदर एक डेटाबेस होता है जिसको बोलते हैं time series, wait, time series DB. तो इसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, टाइम सीरीज डीबी से ही पता पड़ रहा है कि ये टाइम की सीरीज़ के अंदर आपके डेटाबेस के अंदर डेटा को स्टोर करके रखता है, राइट। तो अब चलते हैं हम हमारे Prometheus वाले सर्वर पे। हम्म, इसको एक बार के लिए हम क्लोज़ कर देते हैं। ये आपका Prometheus वाला सर्वर यहाँ पे चल रहा है, राइट। तो अभी तक हमने क्या किया, ये मैट्रिक वाली चीज़ें कर ली है। अब आपको क्या चाहिए, ये वाली जो चीज़ है आपके इस टारगेट में भी दिखनी चाहिए। अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ आपका लोकल वाला सर्वर दिख रहा है। लोकल मतलब कि आपका जो Prometheus है उसका ही ये लोकल होस्ट दिखा रहा है, मगर आप चाहते हैं यहाँ पे भी मेरा टारगेट डिस्प्ले हो, तो उसके लिए हम ये चीज़ कर लेते हैं। चलते हैं हम हमारे ई सी टू इंस्टांस में, इसको आपको बंद कर देना है Prometheus को, कंट्रोल सी करके आप इसको बाहर आ जाइए और क्लियर कर लेता हूँ मैं स्क्रीन को। अब देखिए, मैंने आपको कल कॉन्फ़िगरेशन फाइल के बारे में बताया था। वेट, तो आपकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्या होती है, Prometheus डॉट वाई एम एल। ज़रूरी नहीं है कि यही फाइल हो, अ, कोई और फाइल भी हो सकती है। तो उसके लिए हम डिफाइन करते हैं कि Prometheus के अंदर कौन सी फाइल होती है कॉन्फ़िगरेशन फाइल, तो वो हम हाइफन हाइफन कॉन्फ़िग फाइल के थ्रू बताते हैं। मगर अभी बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास Prometheus डॉट वाई एम एल होती है। तो चलते हैं इसके अंदर Prometheus डॉट वाई एम एल, इसके अंदर चलते हैं, इंसर्ट करते हैं और आपको आ जाना है सबसे नीचे। वेट, इसको मैं थोड़ा बड़ा एक और बार ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की यहाँ पे जॉब्स लिखी हुई है। जैसे कि अगर बात करें यहाँ पे Prometheus जॉब है और उसके अंदर नीचे टारगेट दिया हुआ है, तो इस जॉब को आपको कॉपी कर लेना है। जितने भी आपको मतलब चीज़ें मॉनिटर करनी है, जितने भी आपको टारगेट बनाने हैं, वो आपको यहीं पे ही आपको डिफाइन करने होते हैं। तो चलते हैं हम यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करना है आपको और सिंपली आपको यहाँ पे कंट्रोल भी कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा हो गया Prometheus. तो आप जॉब का नाम कोई और भी रख सकते हैं, इसको कर देते हैं हम, so that is target Linux, Linux कर लेते हैं, Linux टारगेट। और यहाँ पे आपको आईपी कौन सी देनी है, जो आईपी आपकी इस वाले मशीन की है, जो आपके टारगेट मशीन की है। तो आपकी आईपी क्या है, हम्म, इसे एक बार ओपन कर लेते हैं। और ये आपका चल किस पे रहा था, nine one zero zero, right, sorry, ये आपका चल रहा है नाइन वन ज़ीरो ज़ीरो। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको कॉपी कर लेना है एज इट इज़। चलना है अपनी मशीन में, Prometheus वाली मशीन में। कहाँ गई आपकी Prometheus वाली मशीन, यहाँ पे आपको चलना है। इसका जितना भी आपका लोकल होस्ट है इसको आपको हटा लेना है, यहाँ पे आपको इसको पेश कर देना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास नाइन वन ज़ीरो ज़ीरो पोर्ट पे चलेगा। और एच टी टी पी आपको देखो यहाँ पे दे रखा है बाय डिफ़ॉल्ट पाथ क्या होने वाला है, स्लैश मैट्रिक, तो आपको स्लैश मैट्रिक देने की ज़रूरत नहीं है। और स्कीमा क्या है आपके इसमें, स्कीम कौन सा है, मतलब कि प्रोटोकॉल कौन सा है, एच टी टी पी। तो हम इस एच टी टी पी को भी हटा देते हैं यहाँ से, राइट। तो ये हो गया, आपने एक जॉब डिक्लेयर कर दी कि कैसे आप टारगेट को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो कर लेते हैं इसे सेव। तो फिर से आपको ये चीज़ को चलाना है तो आप ऐसे चला सकते हैं आप और प्रोमी वेट, हम एक काम कर लेते हैं, सबसे पहले इसकी आईडी देख लेते हैं। तो P S hyphen E F grep Prometheus.
तो ये आपकी आईडी है थ्री सेवन नाइन टू तो इसको हम किल कर लेते हैं। माइनस नाइन से ही किल कर लेते हैं। Three seven nine two right okay no such process is there ये बता रहा है। तो एक काम और कर लेते हैं net stat minus T N L P क्योंकि हमने अभी इस चीज़ को चलाया भी है तो हम देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन से प्रोग्राम चल रहे हैं हमारे पास। ओके इंटरनेट इज़ एक्टिव और यहाँ पे हमारा ये पोर्ट नंबर नहीं दिखा रहा है। ओके तो चलते हैं हम यहाँ पे एल एस फिर से मैं इसको हमारे Prometheus को चला लेता हूँ। एंटर तो आप देख सकते हैं ये Prometheus फिर से मेरा स्टार्ट हो गया। अब चलते हैं हम इस Node Exporter को आप क्लोज़ कर दीजिए। Prometheus इसको रिलोड कर लीजिए एक बार। तो आप यहाँ देख सकते हैं आपका दूसरा जो टारगेट है वो यहाँ पे शो होने लग गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं क्या उसकी मैट्रिक्स क्या क्या है। तो चलते हैं हम हमारे Prometheus पे। अब आपको कैसे चेक करना है कि मुझे सीपीयू चाहिए या क्या, जो भी आपको फ्री मेमोरी चाहिए तो वो आप कैसे चेक करेंगे? आपको चलना है यहाँ पे एग्जीक्यूट के पास में। और आप क्यूरी भी लिख सकते हैं, उसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे कि कैसे क्यूरी लैंग्वेज हम यहाँ पे लिखते हैं। तो अभी के लिए हम यहाँ देख लेते हैं कि जैसे मुझे चाहिए नोट की free memory free mem free ये करना है और एग्जीक्यूट पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ दिख जाएगा कि आपकी जो मेमोरी है वो इतनी अभी फ्री है। अब इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं कि one zero two four slash one zero two four इतना आपके पास आ जाएगा ये डेटा राइट इतनी आपकी मेमोरी यहाँ पे फ्री है। तो आप देख सकते हैं इसके बारे में कि हमने कैसे अभी कॉन्फ़िगर किया है पूरा इंस्टांस को राइट और आज के लिए बस इतना ही करेंगे हम। तो आज हमने क्या क्या सीखा कि कैसे हम हमारे सर्वर के थ्रू किसी टारगेट को कॉन्फ़िगर करते हैं। और आज मैंने इस Linux मशीन को लेके बताया कि हम कैसे इस चीज़ों को कॉन्फ़िगर करते हैं। और ऐसे ही अगले लेक्चर के अंदर हम करेंगे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को करेंगे। अगर वेब एप्लीकेशन हुआ तो वेब एप्लीकेशन को, अगर कोई कंटेनर टूल है तो हम उसे करके देखेंगे। और टी एस डी बी अब एक और बार चलते हैं हमारे Prometheus पे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्राफ। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये ग्राफ बन रहा है। ग्राफ मतलब क्या है, एक at a point time time पे आपका ये बन रहा है। तो और ये यहाँ आपका जाके स्टोर कहाँ पे हो रहा है, टी एस डी बी आपके इस डेटाबेस के अंदर, T S D B database के अंदर, राइट। तो आज के लिए हमें बस इतना ही। और पॉइंट्स में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि हमने पहला चीज़ जो क्या है वो यही था कि हमने पहला कॉन्फ़िगर एक सबसे पहले हमने क्या किया, हमारा ई सी टू इंस्टांस बनाया, राइट। फर्स्ट हम इधर पॉइंट लिख देते हैं, ई सी टू इंस्टांस हमने क्रिएट किया, उसके बाद हमने इसके अंदर क्या डाला, Node Exporter डाला। और Node Exporter के बाद हमने इसके अंदर चीज़ें क्या क्या डाली। सबसे पहले जैसे ही Node Exporter हुआ उसके बाद हमने कॉन्फ़िगर किया Prometheus सर्वर को, राइट, मतलब कि जैसे जॉब्स ये सब करना, और उसके बाद रिफ़्रेश कर दिया, राइट। और ये हमेशा याद रखना कि कभी भी आपने ये जो Prometheus सर्वर बनाया है और EC2 इंस्टेंस जो क्रिएट किया है, हमने यहाँ पे ऑल ट्रैफिक को अलाउ रखा है, राइट। तो ये चार चीज़ें थी जिसके थ्रू आप मॉनिटर कर सकते हैं किसी भी किसी भी चीज़ को। अगर मैं बात करूँ लोड बैलेंसर को आप मॉनिटर करना चाहते हैं Prometheus के थ्रू तो आप वो भी कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं किसी डेटाबेस को मॉनिटर करना तो वो भी कर सकते हैं, वेब एप्लीकेशन मॉनिटर कर सकते हैं, और सर्वर मॉनिटरिंग मैंने अभी आपको बता ही दिया है। तो अभी के लिए हमारे पास Linux के पास कोई ऐसा नहीं है कि ये कोई एक सर्विस प्रोवाइड खुद नहीं करता है कि ये हमें उठा के अपना डेटा दे दे और हमें एक्सपोर्टर एजेंट की ज़रूरत ना पड़े, राइट। तो अगर हम नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि डॉकर के अंदर कैसे एजेंटलेस हम इन चीज़ों को करते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, और अगर आपके पास कोई फीडबैक हो हमारे लिए तो वो आप ज़रूर कमेंट के थ्रू हमें बता सकते हैं। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है इसको इंस्टॉलेशन में तो आप हमें बता सकते हैं, हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी। So thanks for watching.